हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज मैं आपका Assam history का मैराथन क्लास टू लेने वाला हूँ। उससे पहले हमने मैराथन क्लास वन हमने किया था। Assam history में जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, जो भी प्रीवियस ईयर में जो भी क्वेश्चन आया हुआ है, वो सारा क्वेश्चन हमने क्या किया, तीन सीरियल में बना लिया। Assam history को हमने तीन सेक्शन में डिवाइड किया। एक है आपका एंशिएंट, फिर दूसरा वाला है आपका मीडिया मिडिवल आया, और उसके बाद फिर हमने किया मॉडर्न। तो तीन सेगमेंट में हमने Assam history को डिवाइड किया। और ये Assam history में प्रीवियस ईयर लास्ट फाइव इयर्स में जो भी क्वेश्चंस आया है डिपार्टमेंट में, वो सारा क्वेश्चन हम इसी मैराथन क्लासेस में कवर अप करने का कोशिश करेंगे। ये मैराथन क्लास आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। मैं ये चीज़ एक्सपेक्ट करता हूँ कि अगर ये मैराथन क्लास Assam history का अगर आपने पूरा कर लिया तो लास्ट मतलब डिपार्टमेंटल एग्जाम में जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आया हुआ है आपका सब डिपार्टमेंटल एग्जाम में, वो सारा क्वेश्चंस आपका वन टाइम में कवर अप हो जाएगा। हमने क्वेश्चन नंबर वन से लेके हम क्वेश्चन नंबर फिफ्टी तक ऑलरेडी कवर अप कर चुके हैं। आज हम दूसरा सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं आपका फिफ्टी वन से लेके हम हंड्रेड स्टार्ट कर रहे हैं। ये सीरीज़ टू रहेगा। ये हम स्टार्ट ऐसे करेंगे, आप एक काम कीजिए, एक पेज में एक क्वेश्चन नंबर वन से लेके नंबर वन से लेके नंबर फिफ्टी तक आप लिखिए। हम आपको क्वेश्चंस प्रोवाइड कराएंगे, उसके बाद आप अपना ऑप्शन आंसर में लिखेंगे और उसके बाद जब हम आपको आंसर प्रोवाइड कराएंगे तो आप अपना आंसर क्रॉस चेक ज़रूर करेंगे और क्रॉस चेक करने के बाद हम हमें ज़रूर comment सेक्शन में बोलेंगे आपका मार्क्स कितना आ रहा है। ठीक है सर, आपको बहुत मज़ा आने वाला है और बहुत इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है। उससे पहले जो मैराथन वन हुआ था सर, उसका आपका रेस्पॉन्स देख के हमें बड़ा मज़ा आया और आपका ये मोटिवेशन ही हमें और मोटिवेट करता है और आगे वीडियो बनाने का भी मन होता है। So thank you so much for your love and support. और चलिए सर हम शुरू करते हैं। जो क्वेश्चन में जो शॉर्ट ट्रिक बनेगा हम आपको side by side short trick provide करेंगे। चलिए सर स्टार्ट करते हैं। I wish you all the very best and let's start. Question number one, which people were the earliest inhabitants of Assam? सबसे पहले आसाम में कौन से लोग थे? Option is your A, Khasis. Khasi लोग सबसे ज़्यादा थे। तो अब ऐसे याद कर सकते हैं, बहुत लोग बहुत ख़ास थे लोग, आसाम के लोग बहुत ख़ास थे और यही से उन्होंने उनका हेबिटेट आगे बढ़ा, तो खासी लोग सबसे आगे थे। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में जा रहे हैं। Question number two, which of the following was the chief weapon of war in ancient Assam? पुराने टाइम पे सबसे ज़्यादा कौन सा वेपन को यूज़ किया जाता था?
Option is your B, Parsu. अभी कुछ दिन पहले परसों ही को तो हुआ, हुआ हुआ था, ऐसे आप याद कर सकते हैं। Question number 3, the, the character Chand Saudagar is found in the tale of. Chand Saudagar is found in the tale of. Answer is your Behula. Question number 4, which of the following place was famous for astrology? ये आप देख के आंसर बता देंगे। आंसर इज योर प्रागज्योतिषपुर। बहुत आसान क्वेश्चन था। चलिए सर हम आगे बढ़ेंगे। Assam was formerly known by the named of. Assam का पहला नाम क्या था सर? असम नाम होने से पहले? Obviously yes you are right, answer is your Kamrupa. Next question number 6, which city is called the city of eastern astrology? ये मैं आपको खुद नहीं बता सकता हूँ ये कितना प्रीवियस क्वेश्चन में ये रिपीट किया गया है, बहुत बार रिपीट किया गया। Yes you are right, very easy. जहाँ पे भी एस्ट्रोलॉजी वेस्ट्रोलॉजी ये सब वर्ड आ जाएगा ना सर, ये सब आपको क्या लेना है, प्रागज्योतिषपुर। फिर हम आगे बढ़ेंगे question number 7, one of the following books is the most important literary source for the study of early history of Assam, which is the book? Question में बोल रहा है history of Assam, early history of Assam को पढ़ने के लिए सब बहुत एक अच्छा बुक है, वो बुक का नाम क्या है सर? वो बुक का नाम आपको बताना है, कौन सा है बुक? ये हमने आपको शॉर्ट ट्रिक में बताया था। यस यू आर राइट, आपका आंसर होगा कालिका पुराण। हमने आपको ऐसे बोला था कि कालिका पुराण बहुत काफ़ी पुराना बुक है Assam history का, तो हमने ऐसे शॉर्ट ट्रिक बनाया था और इसी से हमने बोला था आपका आंसर होगा कालिका पुराण। चलिए फिर हम आगे बढ़ेंगे question number, question number 8, the earliest king of Assam was. अब पता नहीं ये कितना बार हमने रिपीट कर चुके। Yes you are right, answer is Mahiranga Danav. फिर question number 9, the earliest historical dynasty of Assam was that of the, the earliest historical dynasty of Assam was that of the, किनका था सर? बर्मन्स। महिरंगा दानव से फिर क्या आया आपका? बर्मन्स आए। फिर हम आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 में क्या बोला देखिए, द बुरांजिस आर, बुरांजिस कौन थे सर? बुरांजिस कौन थे आपको बताना है।
बुरांजिस आर क्रॉनिकल्स, ये बुरांजिस था हमारा क्रॉनिकल्स था, जिनके बारे में पूरा डिटेल समझाया गया था, बताया गया था। फिर हम आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 में क्या बोल रहे हैं देखिए sir, in which century the ancient era of Assam began. कौन से सेंचुरी, ये वाला इस बार एपीएससी में क्वेश्चन आया हुआ था, ये वाला क्वेश्चन 2019 एपीएससी, एपीएससी 2019 का क्वेश्चन है सर, यही क्वेश्चन रिपीट किया गया था। कौन से एरा से आपका Assam history स्टार्ट हो रहा है sir? Very important question. Yes you are right my dear, answer is your fourth century, option is your D. फिर सर हम आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 12, उम्मीद है आपको अच्छा लग रहा होगा। क्वेश्चन नंबर 12 में क्या बोल रहा है सर देखिए, the historical account of ancient Assam begins with the establishment of which dynasty. The historical account of ancient Assam बोल रहा है कि किनका डायनेस्टी से शुरू हुआ था, एस्टेब्लिशमेंट जो हुआ था वो किनका नाम से शुरू हुआ था। वेरी इजी, ऑब्वियसली अभी थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया था ना सर, वर्मन डायनेस्टी, माईरंगा दानव के बाद जो आया हुआ था। फिर हम आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 में क्या बोल रहा है देखिए, which of the following dynasty proceeds the Varman dynasty. Proceed मतलब आगे बढ़ रहा है सर, वर्मन डायनेस्टी के बाद कौन सा डायनेस्टी आगे बढ़ा? Answer is your Bhauma dynasty. देखिए B B B B word आ रहा है ना, काफ़ी फेमिलियर है, मिलता जुलता है। बर्मन के बाद देखिए, बर्मन के बाद बर्मन तो नहीं आएगा ऑब्वियसली, कोई और एक डायनेस्टी आएगा, तो ऑप्शन सी तो ऐसे ही हट गया, तो ऑप्शन है बाउमा डायनेस्टी, बी बी, अब ऐसे याद कर सकते हैं। चलिए फिर हम आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 14 में क्या बोल रहा है देखिए, the ancient era of Assam history began in fourth century. अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा, yes you are right. After the mention of Kamrupa in, ये कौन कहाँ पे ये चीज़ एक्सप्लेन किया गया था कि हमारा Assam history कामरूपा से स्टार्ट हो रहा है फोर्थ सेंचुरी से, ये कहाँ पे, कहाँ से हमें कैसे पता चला? क्वेश्चन नंबर 14, आप हमें आंसर बोलेंगे सर। ये option is your A, Samudragupta Allahabad pillar में इसका डिटेल्स डिस्क्रिप्शन डेसिफर किया गया था उनके बारे में, उसी फिर यहाँ से हमें पता चला कि अच्छा ये तो हमारा Assam history फोर्थ सेंचुरी से स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, ठीक है सर, उम्मीद है आपको मज़ा आ रहा होगा। चलिए सर हम आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 15, क्वेश्चन नंबर 15 में क्या बोल रहा है, in the Allahabad pillar inscription central Assam is mentioned as. Allahabad, Allahabad pillar में सेंट्रल असम को किस नाम से मेंशन किया गया? Which region of Assam is mentioned in the Allahabad pillar inscription. ये दो डिपार्टमेंटल एग्जाम है, दो लैंग्वेज में पूछा गया, हम दोनों को एक ही में ले लिया। तो आपको बताना है सर वहाँ पे असम को कौन से नाम से मेंशन किया गया था इलाहाबाद पिलर में।
Answer is your Dabaka, option is your A. Dabaka नाम से इलाहाबाद पिलर में इंस्क्रिप्शन वो मिला था, दबका, इलाहाबाद, अहमदाबाद, अब जो भी नाम चीज़ से याद कर सकते हैं। फिर हम आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 में क्या बोल रहा है? In the fourth century which dynasty marked the beginning of ancient Assam? In fourth century which dynasty mark the beginning of ancient Assam? Ancient Assam किन के नाम से स्टार्ट हो रहा है? अब ये कितना बार रिपीट करें। Option is your B, Varman dynasty. Dynasty Varman और स्टार्ट किए थे महिरंगा दानव। क्वेश्चन नंबर 17, देखिए दो डिपार्टमेंटल आया, दो लैंग्वेज में आपको मिलेगा, इवन हमने लैंग्वेज तक चेंज नहीं किया। Who was the founder of the Varman dynasty the और the first known king to the Varman dynasty? बस लैंग्वेज अलग है लेकिन सेम ही है। बोलिए सर 17 का आंसर क्या आ रहा है आपका? Answer is your Pushya Varman. Mahiranga Danav से आपको डाउट नहीं होना है, आपका है answer Pushya Varman. Founder of Varman dynasty is Pushya Varman. तो हमने ऐसे किया था, ये काफ़ी मतलब कंफ्यूजिंग है बर्मन डायनेस्टी, तो हमने ऐसे याद किया था, एक मैन है जो बहुत जोर से पुश कर रहा है, एक बर्मन से मैंने वर्ड ले लिया मैन, और मैंने एक मैन को बोला कि भाई तू मुझे पुश करने में थोड़ा हेल्प कर, ये मेरे सामान मेरे से हट नहीं रहा है। तो मैन को मैंने बोला पुश करने के लिए कि जैसे कि कोई एक सामान इधर से उधर हटाना है, उसको पीछे से धक्का लगाना है, तो मैंने एक आदमी को ले लिया, बुला लिया, मैंने बोला भाई तू आ जा और मुझे हेल्प कर दे थोड़ा पुश करने में। तो वर्मन से आया मैन और पुशिया वर्मन से आया push. Pushya Varman establish the Varman dynasty in, अब ये कौन से ईयर में वो एस्टेब्लिश किए थे आपको वो बताना है। देखिए सर वर्मन ये वाला अभी आपको खुद से याद करना पड़ेगा, थोड़ा दिमाग लगाना होगा। वर्मन डायनेस्टी आया कौन से सेंचुरी में? आपका आया था फोर्थ सेंचुरी में, ठीक है। मतलब वो 3 से लेके फोर्थ जो भी होगा उसी एज में ना वो डेट पड़ेगा। और 3 से लेके फोर्थ सेंचुरी मतलब हमारा जो डेट होगा ना सर, 3 टू फोर्थ सेंचुरी मतलब हमारा डेट होगा 300 से लेके 400 के बीच में होगा, इतना तो आ रहा है। अब देखिए अगर हमें डेट पता भी नहीं है तो बाई ऑप्शन से हम जा सकते हैं। 450 तो होगा नहीं, ये तो फिफ्थ सेंचुरी में हो गया, 650 हो गया हमारा सेवन सेंचुरी में, और थ्री हंड्रेड, 300 और 350 में ये वाला कन्फ्यूजिंग है, 3 और 350, अब दोनों में से कोई एक होगा, अब दोनों में से कोई होगा तो कौन होगा? 350 होगा। बहुत ही अच्छा, चलिए फिर हम आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 19, क्वेश्चन नंबर 19 में क्या बोल रहा है देखिए, question number 19, the capital of Varman dynasty of Kamrupa kingdom was. Varman dynasty का कैपिटल का नाम क्या था सर बोलिए? इतना आसान क्वेश्चन, प्रागज्योतिषपुर, उसी से ही असम का नाम पड़ा था ना, Pragjyotishpur. Which king of Varman dynasty was contemporary of Samudragupta of Gupta dynasty? Which king of Varman dynasty, Varman dynasty का कौन समुद्रगुप्ता का कॉन्टेम्पररी थे, मतलब उनका फॉलोवर थे, उनका असिस्टेंट थे। समुद्र वर्मन डायनेस्टी का कौन समुद्रगुप्ता का कॉन्टेम्पररी थे, कौन आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, क्वेश्चन नंबर 20 अभी हमने किया, ये है पुष्या वर्मन, और इन्होंने क्या डिस्कवर, ये क्या एस्टेब्लिशमेंट किए थे, वही बर्मन डायनेस्टी को हमने अभी बोला था आपको, बर्मन डायनेस्टी एस्टेब्लिश किए थे। बहुत ही अच्छा सर, आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 21 आपके सामने ये रहा, बहुत ही अच्छा, आप बहुत अच्छा कर रहे हैं सर, बहुत ही अच्छा, ऐसे लगे रहिए, इंशाअल्लाह हम बहुत अच्छा करेंगे, हमें हार मानना नहीं है, हम बहुत जी जान लगा के ये प्रे-, ये प्रीवियस ईयर तो कवर करके ही जाना है सर। क्वेश्चन नंबर 21 क्या बोल रहे हैं, what was the common language used in Kamrupa inscription? कौन सा लैंग्वेज किया जाता है सर? बहुत इंपॉर्टेंट है, very easy. Assam is known by, known for using Sanskrit, आपको पता भी है। क्वेश्चन नंबर 22 आपके सामने ये रहा, what was the official language of the Varman dynasty? Varman dynasty का ऑफिशियल लैंग्वेज क्या था sir? What was the official language of the Varman dynasty? What was the official language of Varman dynasty बोलिए सर। हम सर ये देखिए नाम से ही समझ में आ रहा है ना, वर्मन डायनेस्टी हमारा कहाँ पे था, कामरूपा में था, तो यहाँ पे हो गया कामरूपी प्राकृत एंड संस्कृत। संस्कृत सबसे ज़्यादा उस टाइम पे यूज़ किया जाता था और है था हमारा एरिया था आपका कामरूप, तो इससे आपका अब आ गया कामरूपी। बहुत ही अच्छा, चलिए सर आप बहुत अच्छा कर रहे हैं, हम आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 23। अच्छा बहुत लोग ऐसे बोलते हैं सर आप सर सर बोलते हैं, मैडम क्यों नहीं बोलते? अब मैडम बोलने लगूंगा तो comment सेक्शन में चिढ़ाने लग जाएंगे, कौन सा मैडम का बात कर रहे हैं सर, तो इसलिए सर बोलना थोड़ा ठीक लगता है, लेकिन हम बीच में मैडम भी बोलेंगे क्योंकि हमारा व्यूअर ज़्यादा लड़की लोग होते हैं, तो मैडम बोलना ज़्यादा बेटर रहता है। कमेंट्स तो मतलब लड़कियों का comment ज़्यादा रहता है मैडम का। अब ये लड़के लोग कमेंट्स करने में पता नहीं इतना कंजूसी क्यों करते हैं भाई, इतना कंजूसी करके कहाँ जाना है, और ये comment बचा के आप क्या कर लेंगे पता नहीं, इस बात का कितना कंजूसी करते हैं comment और लाइक करने में और शेयर और ये सब्सक्राइब करने में। चलिए सर हम आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 23 में क्या बोल रहा है देखिए, the earliest known historical ruler of Assam that was found about the middle और in the later half of the fourth century. क्या नाम है सर उनका बोलिए?
The earliest known historical ruler of Assam that was found about the middle. और अभी हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था, एक ही बारे में हम एक, एक ही, एक ही का नाम इतना बार ले चुके हैं तो आपको दिक्कत नहीं होना चाहिए। एक ही तो है और कौन है, बार बार पुश कर रहा है। Question number 24, which of the following Varman king was known as Maharaja Dhiraja? अरे सर महाराजा धीराजा आ गए सर, अभी आप कहाँ थे इतने देर? बोल रहे कौन से महा बर्मन किंग को महाराजा धीराजा बोला जाता था? बोलिए सर। 24, वही घूम फिर के एक ही महारथी है, वही नाम घूम फिर के, मतलब जहाँ पे भी बर्मन डायनेस्टी दिख गया ना, मतलब मार दीजिए पुष्य बर्मन, जो होगा बाद में देखा जाएगा। वैसे तो निगेटिव मार्किंग है नहीं हमारा। Question number 25, which of the following Varman king was defeated by Samudragupta in connection with the Ashwamedha sacrifice? Ashwamedha sacrifice का बात कर रहा है सर। अश्वमेधा सेक्रीफाइस में which of the following Varman king was defeated by Samudragupta? Samudragupta ने डिफीट किया था एक in connection with the Ashwamedha sacrifice. अब यहाँ पे आपका आंसर बदल गया, आंसर है बालावर्मन। बालावर्मन अश्वमेधा सेक्रीफाइस बालावर्मन। अब यहाँ पे पुष्य वर्मन नहीं आने वाला है, तो ये हो गया हमारा बालावर्मन। अश्वमेधा जहाँ पे भी सेक्रीफाइस दिख गया वहाँ पे करेंगे बालावर्मन। ए बी, ए के बाद आएगा बी, तो ये हो गया हमारा बालावर्मन। ये थोड़ा हम हंसी मजाक में करते हैं, नहीं तो एक्चुअली बोर हो जाते हैं ना, काफ़ी लेंदी हो जाता है, तो थोड़ा हंसी मजाक में एक्चुअली थोड़ा इंटरेक्टिव भी हो जाता है और आप बोर भी नहीं होते, तो इसलिए हम कोशिश करते हैं थोड़ा फन क्रिएट करने का और कुछ नहीं। आप चीज़ को गलत वे पे मत लेंगे, आप मेच्योर्ड है वैसे नहीं लेंगे। क्वेश्चन नंबर 26 आपके सामने ये रहा, which of the following princess of Kamrupa kingdom married king Meghavahana of the Gonada dynasty of Kashmir? अच्छा, उनको इस दुनिया में नहीं मिला, कश्मीर में जाके शादी की, बहुत ही अच्छा। Which of the following princess of Kamrupa, Kamrupa का प्रिंस कौन थे? मैरिड किंग मेगा, मेघावाहना के साथ शादी हुआ था, जो गोनादा डायनेस्टी, कश्मीर का गोनादा डायनेस्टी से थे। मतलब घूम फिर के क्वेश्चन ये बोल रहा है मेघावाहना का शादी किनके साथ, कौन से प्रिंसेस के साथ हुआ था? Answer is your Amrita Prabha. तो अमृता प्रभा का शादी किनके साथ हुआ था? इनका शादी हुआ था मेघावाहना। इनका दोनों नाम सुनने में वो भी मेघावाहना लड़-, लड़की जैसा ही नाम लग रहा है, मेघावाहना। मेघावाहना के साथ शादी हुआ था अमृता प्रभा और मेघावाहना। तो अमृता बहाना बना के कश्मीर में जाके शादी की। अमृता बहाना बना के कश्मीर में जाके शादी की। तो कश्मीर में कौन थे? मेघावाहना। बहुत ही अच्छा। चलिए सर हम आगे बढ़ेंगे।
Question number 27, the princess Amrita Prabha who married the prince of Kashmir Meghavahana was the daughter of. अब ये अमृता प्रभा जो थे वो किनका डॉटर थे, अब ये उनको बोलना है आपको। ये थे बाला बर्मन का डॉटर, ये थे आपका बाला बर्मन का डॉटर थे। ठीक है सर, फिर हम आगे बढ़ेंगे। Next question number 28, the earlier Burmans were subordinates of the, the earlier Burmans were subordinate, किनका सबॉर्डिनेट थे सर बोलिए? Earlier Burmans were the subordinates of, ये जो बर्मन्स थे ये ऑब्वियसली गुप्ता, गुप्ता, गुप्ता अंपायर का हो गया ना सर, क्योंकि गुप्ता अंपायर से उनके साथ डाय-, गुप्ता डायनेस्टी से उनका रिलेशन था, तो वही से तो ऑब्वियसली वो तो गुप्ता डायनेस्टी से होने वाला है। बहुत ही अच्छा, आगे बढ़ेंगे हम। आई होप आप बोर नहीं हो रहे होंगे, क्योंकि यार मैराथन क्लास थोड़ा लेंदी हो जाता है, क्योंकि काफ़ी क्वेश्चन लेते हैं, तो कोशिश करते हैं थोड़ा फन बना के क्रिएट करके ये आपको वीडियो सीरीज प्रोवाइड कराने का, नहीं तो मतलब बोरिंग सा हो जाता है। चलिए सर हम क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। 29, who was the first king from Assam to perform Ashwamedha Yagna. अभी हम थोड़ी देर पहले किया था सर, आप ज़रूर बोलेंगे इसको। पहले वाला किया था, वो पहले वाला था अश्वमेधा सेक्रीफाइस और यह है अश्वमेधा योगना। अश्वमेधा सेक्रीफाइस पहला वाला कंफ्यूज नहीं होंगे सर आप। पहला वाला था हमारा सेक्रीफाइस, अश्वमेधा सेक्रीफाइस, और अश्वमेधा सेक्रीफाइस के लिए हमने क्या बोला था आपको, बाला बर्मन बोला था, है ना, आपको याद हो रहा होगा बाला बर्मन। और अभी बोला अश्वमेधा यज्ञ, अश्वमेधा यज्ञ के लिए कौन होंगे सर बोलिए? अश्वमेधा इसके लिए होंगे आपका महेंद्र बर्मन। योगना के लिए आएंगे महेंद्र बर्मन और सेक्रीफाइस के लिए आएंगे बाला बर्मन। सेक्रीफाइस अच्छा कि-, अच्छा किया, बाला हो गया सेक्रीफाइस किया। अगर हम बोलेंगे, हम बोलते हैं ना कि अगर, अगर आप कुछ सेक्रीफाइस करेंगे तो ऊपर वाला आपके लिए भला करेगा। आप अगर अभी बाकी आपके अगर आप कुछ चीज़ में अगर आप इंगेज है तो वो सारा चीज़ अगर आपने सेक्रीफाइस करके अगर आपने पढ़ाई में ध्यान दिया, पढ़ाई में टाइम देंगे तो ऊपर वाला आपका भला करेगा। तो किस चीज़ को कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, हम बोलते हैं ना, तो इस हिसाब से आप यह याद कर सकते हैं कि अगर आप कुछ सेक्रीफाइस करेंगे तो ऊपर वाला आपका भला करेगा। तो अश्वमेधा सेक्रीफाइस किया तो बाला बर्मन हुआ और महेंद्र बर्मन आपका आ गया योगना। बहुत ही अच्छा। चलिए सर हम आगे बढ़ेंगे। Which of the following Varman king performed Ashwamedha और horse sacrifice to throw off the Gupta empire? Gupta empire को उनके ऊपर रूल करने लगा था, वो चिढ़ने लगे थे, ओबियसली उनको हटाना और भगाना था। तो अश्वमेधा मतलब हॉर्स सेक्रीफाइस किए थे, कौन किए थे, कौन किए थे गुप्ता अंपायर को? क्वेश्चन नंबर 30, Again answer is your Mahendra Varman. Actually वो ये गुप्ता वर्मन डायनेस्टी में दो तीन इंपॉर्टेंट है आपका, है पुष्य वर्मन, महेंद्र वर्मन, बाला वर्मन, यही सब तीन लोग चार लोग बहुत इंपॉर्टेंट है। इनके बारे में थोड़ा बहुत हमें अच्छे से पढ़ाई करना पड़ेगा, नहीं तो इन्हीं के बीच में हम मतलब फंसे रहेंगे और कन्फ्यूजन हो जाएगा और गलत कर देंगे। तो उसका सीरियल मानना मतलब मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में आइए sir, which king of Pragjyotishpur had taken imperialist principles? Imperialist principles कौन किंग मतलब वो एक्सेप्ट किए थे? बोलिए सर, जल्दी बोलिए। आंसर अगेन महेंद्र वर्मन। थोड़ा फास्ट चलेंगे। Which of the following Varman king was said to have mastered the self and well versed in the philosophy of supreme self? Supreme self में मतलब बहुत अपने आप में एक फिलोसॉफिकल थिंकिंग रखने वाले ऐसे कौन थे? बोलिए sir. Again answer is your Mahendra Varman. बहुत ही अच्छा। चलिए सर हम आगे बढ़ेंगे। The ruler of Varman dynasty Mahabhuta Varman was popularly known as. Mahabhuta Varman का पॉपुलर नाम क्या था सर? बोलिए। महाभूता महा महाभूता वर्मन का ओरिजिनल पॉपुलर नाम क्या था? Answer is your Bhuti Varman. ये चीज़ आप याद करेंगे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये काफ़ी बार रिपीट होते देखा गया है। और ये अब मुझे पता है ये वाला काफ़ी मतलब डेप्थ में क्वेश्चंस पूछा जा रहा है, लेकिन हमें तो हंड्रेड परसेंट कवर करना है ना सर। अब कितना फेमिलियर क्वेश्चंस करेंगे, थोड़ा नया सीखना भी तो है। अब ये जो पूरा मतलब पूरा सीधा साधा, अब ये बर्मन डायनेस्टी कौन डिस्कवर किया था, बैटल ऑफ पानीपत कब हुआ था, किन के बीच में हुआ था, अब ये सब नहीं पूछने वाला है। अब ये इतना बार आ चुका है कि अब और क्या देगा। तो अगर क्वेश्चन देना चाहेगा थोड़ा डेप्थ में जाएगा, तो हम वो वाला भी करेंगे और थोड़ा डेप्थ में भी करेंगे जो ऑलरेडी आ चुका है। ठीक है सर, ये सब जो भी क्वेश्चन लिया हो यह ज़्यादातर आसाम पुलिस सब इंस्पेक्टर का क्वेश्चन पेपर ज़्यादातर है। ये सब इंस्पेक्टर का पेपर जो भी होता है ना sir, sub inspector Assam police sub inspector का जो एग्जाम होता है काफ़ी अच्छा लेवल में Assam history पूछा जाता है। ये सब आपका लास्ट ईयर का मतलब Assam history का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो सब इंस्पेक्टर से वही से लिया गया था। चलिए सर हम आगे बढ़ेंगे। Question number thirty four, thirty four में बोल रहा है who is the author of the biography Harsha Charitra. Harsha Charitra का ऑटोबायोग्राफी कौन थे? Where the Varman king Mahabhuta Mahabhuta Varman is named as Bhuti Varman. एक ही क्वेश्चन है, देखिए दो लैंग्वेज में पूछा गया लेकिन क्वेश्चन एक ही है। बोलिए सर क्या है क्वेश्चन का आंसर? Answer is your Banabhatta. ठीक है सर, आगे बढ़ेंगे। Question number thirty five, the ruler of Varman dynasty. अब देखिए रूलर ऑफ बर्मन डायनेस्टी और एक आगे Susthita Susthita Varman was renowned as. Question में बोला सुस्थिता वर्मन जो थे उनको किस नाम से रिनाउंड किया जाता है?
Very easy question, you are right. Answer is your Shri Mriganka बोलते हैं उनको। ठीक है सर, क्वेश्चन आगे बढ़ेंगे। Question number 36, the title Kumar Raja was given to. Kumar Raja इनके बोलते हैं क्योंकि उनका काफ़ी कम एज में उनको राजा बन गए थे, तो इसलिए कुमार राजा नाम बोला जाता था। क्वेश्चन नंबर 36 का आंसर बोलिए सर, द टाइटल कुमार राजा किनको बोला जाता है? बहुत ही आसान क्वेश्चन, ये पता नहीं कितना बार रिपीट हो गया, हो गया होगा। तो ये वाला होगा आपका भास्कर वर्मन। जो भी हिस्ट्री का क्वेश्चन है ना, वो आसाम पुलिस में, चाहे वो सब इंस्पेक्टर का हो, चाहे वो आपका मतलब you know A B U B का हो, फिर ये लोको पायलट का हो, मतलब ये वाला जो भी हो, एप्रो का जो भी, सॉरी ये लोको पायलट नहीं, एप्रो का जो भी हो, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन पूछता है मतलब Assam history सेक्शन से। तो कुमार राजा किनको बोलते हैं? भास्कर वर्मन। अब ऐसे ही याद कर से, अब बस कर, अब बस कर से मैंने बोलाया, बोला कि बस, अब बस, बस, बस भी कर कुमार, कुमार जी अब बस भी कीजिए, तो Bhaskar Varman. Question number 37, who was the contemporary of Bhaskar Varman in North India? North India में भास्कर वर्मन का कॉन्टेम्पोररी कौन थे सर? बोलिए। हर्षवर्धन। उन वो किनको फॉलो करते थे? हर्षवर्धन को फॉलो करते थे। ठीक है, बहुत अच्छा। क्वेश्चन नंबर 38 करे तो करे। Question number 38, which Kamrupa king establish friendship with Harshavardhan? Which Kamrupa king, अभी हमने थोड़ी देर पहले, अभी लास्ट क्वेश्चन में हमने डिस्कस किया है ना सर, भास्कर वर्मन ही हर्षवर्धन के साथ अपना फ्रेंडशिप बनाए थे। हर्षवर्धन किनके साथ फ्रेंडशिप में थे? वो भास्कर वर्मन के साथ फ्रेंडशिप में थे। बहुत ही अच्छा। और इनको बोलते थे अब बस भी कर कुमार, कुमार राजा भी, उनको भास्कर वर्मन को क्या बोला गया, हमने क्या नाम दिया? कुमार वर्मन नाम दिया। बस भी बर, अब बस भी कर कुमार साहब, बहुत हो गया। Question number, who was Hangs, Hangsevega, Hangsevega. Question number 39, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Answer is your ambassador of Varman dynasty. Varman dynasty से एक स्पाई भेजा गया था, उनको नाम दिया गया था हंसवेगा, वर्मन डायनास्टी से, ये आपको पता भी होगा वैसे। Question number 40, who was the ambassador sent by Bhaskar Varman to Harshavardhan? देखिए सेम क्वेश्चन है लेकिन अलग-अलग लैंग्वेज में पूछा, अभी हमने किया। क्वेश्चन आंसर इज योर, बोलिए सर कौन सा होगा? Yes you are right, answer है, आंसर होगा हंसवेगा। हमसे, हमसे कौन बच पाएगा, हमसे अच्छा कौन है, हंसवेगा। अब जो भी अब शॉर्ट ट्रिक बना सकते बना लीजिए। क्वेश्चन नंबर 41, 41 में क्या बोला? The presents that were sent by the Bhaskar Varman to Harshavardhan included. Bhaskar Varman ने हर्षवर्धन को कुछ गिफ्ट दिया था, अब बोल रहे कि वो क्या दिया था सर, बोलिए।
Answer is your cane articles. यहाँ पे बहुत अच्छा केन आर्टिकल मिलता था, तो उन्होंने एक गिफ्ट में वो केन आर्टिकल उन्होंने भेजा था भास्कर वर्मन ने हर्षवर्धन को। बहुत ही अच्छा। चलिए सर हम आगे बढ़ेंगे। Question number 42, who was the composer and writer of the Nidhanpur copper plate inscription? Who was the composer and writer of Nidhanpur copper, Nidhanpur copper plate inscription का कंपोजर और राइटर कौन थे सर बोलिए? Answer is your Vasu Varma. Who was the composer and writer of the Nidhanpur copper plate inscription? वो थे आपका वासु वर्मा। नेक्स्ट सर हम आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 43, 43 में क्या बोल रहा है देखिए, which of the following archaeologist found the seal of Bhaskar Varman during the excavation of the ruins of Nalanda in 1917 to 1918? Which of the following archaeologist found the seal of Bhaskar Varman? किनको आपका भास्कर वर्मन का सील किनको मिला था? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सर। भास्कर वर्मन का सील किन्हें मिला था बोलिए सर? David B Spooner. देखिए हमने ऐसे याद किया था, स्पून से वो कर रहे थे खुदाई, वो स्पून से खुदाई कर रहे थे और खुदाई करते टाइम पे भास्कर वर्मन का कॉइन मिल गया। तो अब आपका होगा डेविड, मतलब जो भी खुदाई करेंगे वो तो स्पून जैसा कुछ होगा ना सर, उसी से तो ना खुदाई करेंगे। तो स्पून से कर रहे थे खुदाई और फिर उसी से मिल गया आपका भास्कर वर्मन का सील। बहुत ही अच्छा। चलिए सर हम आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 44 में क्या बोल रहे हैं देखिए, what was the reason behind the issue of Nidhanpur grant by Bhaskar Varman? Nidhanpur grant Bhaskar Varman ने क्यों इशू किया था? Yes you are right, answer is your B, review the land grants of Bhaskar Varman. Bhaskar Varman ने जो लैंड ग्रांट किया था उसको रिव्यू और चेक करने के लिए। चलिए सर फिर हम आगे बढ़ेंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में जा रहे हैं sir, question number 45, in ancient Kamrup Brahmadeva land was gifted to. Brahmadeva land किनको गिफ्ट किया गया था सर बोलिए? 45, आंसर इज योर ब्राह्मण्स। ब्राह्मण नहीं ब्राह्मण्स को किया गया था। देखिए नाम भी काफ़ी मिलता जुलता है ना सर, लेकिन ब्राह्मण नहीं ब्राह्मण्स याद करेंगे आप, लंबा वाला टर्म लेंगे आप। एक्चुअली ना क्या होता है क्वेश्चन में ना मैं हमेशा ऑप्शन के साथ मतलब मैं एक रिलेटिव शॉर्ट ट्रिक देने का कोशिश करता हूँ, पता है क्यों? क्योंकि आप बिलीव नहीं करेंगे, इवन स्ट्रक्चर ऑप्शन एग्जैक्टली सब कुछ डिटो सेम रहता है। तो अब अगर आप पहले से अगर एक अप्रोच बना लिया ना तो एग्जाम में जब आप ऑप्शन देखेंगे अपने आप याद हो जाएगा। जैसे अभी हमने आपको बोला ब्रह्मा वार्ड दिख गया, तो ब्रह्मा वार्ड से दो की दो, ब्रह्मा देवा से दो ही वार्ड आया, एक तो ब्रह्मा और एक ब्राह्मण्स।
अब आपको कन्फ्यूजन होगा एग्जाम में कि कौन सा वाला आंसर था, लेकिन हमने आपको बोला लेना कौन सा है, बड़ा वाला, बड़ा वाला कौन सा है, ब्राह्मण्स, तो आपका आंसर क्या हो गया, डी। ठीक है सर, अब एक बार आपको बता दिया, जब देखना एग्जाम में जब जाएंगे तो आपको ऑप्शन देके यू क्लिक करेंगे आप, बहुत ही अच्छा, तब जाके आप हमें थैंक्स बताएंगे। अभी सब्सक्राइब नहीं करेंगे लेकिन एग्जाम के बाद ज़रूर करेंगे, मुझे पता है। चलिए सर, मजाक कर रहा था। Question number 46, Bhaskar Varman issued the famous Nidhanpur copper plate grant after the battle of. Bhaskar Varman Nidhanpur copper plate जो आपका इशू किए थे, आफ्टर द कौन से बैटल के बाद वो इशू किए थे, कौन से बैटल के बाद मन हुआ चलो एक और एक कॉपर प्लेट बना लेते हैं, अच्छा नहीं लग रहा है कॉपर प्लेट बना लेते हैं, कौन सा युद्ध के बाद? ऑप्शन इज योर बी, कर्णा सुवर्णा। बहुत ही अच्छा, कर्णा सुवर्णा, अरे सुवर्णा करना, निधनपुर पर प्लेट काम करना। कौन किनको बोल रहे हैं? सुवर्णा को बोल रहे हैं, सुवर्णा को बोल रहे हैं कि निधनपुर प्लेट करना भाई। चलो बोलो कि चलो कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 47, 47 में क्या बोल रहे हैं? From which of the following inscriptions the defeat of Gauda king, Gauda king का बात कर रहा है, Gauda king Shashanka by Bhaskar Varman can be traced. मतलब शशांका ने गौदा, गौदा किंग का शशांका ने भास्कर, भास्कर वर्मन ने शशांका को डिफीट किया था। ये हमें कैसे पता चल रहा है, हमें कहाँ से पता चला? बोलिए सर, ऑप्शन क्या आ रहा है आपका? Yes you are right, answer है निदानपुर कॉपर इंस्क्रिप्शन, अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा था। Question number 48, Nidhanpur copper plate inscription gives details account of. देखिए same language same structure question, बस लैंग्वेज अलग अलग दिया हुआ है। अभी हमने बोला कि बोलिए सर क्या होगा answer? Family tree of Varman dynasty, details of the lands granted by Brahmins, only A, both A and B. क्या है सर आपको 48 का आंसर बोलिए? Obviously both A and B. चलिए फिर हम आगे बढ़ेंगे। Question number 49, Nidhanpur copper plate was issued by Bhaskar Varman to. अभी थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया था सर, थोड़ी देर पहले हमने आपको बोला था, अभी थोड़ी देर पहले बोला था। क्या है answer? Yes you are right, अब सही जा रहा है sir, answer is your Brahmins. देखिए हमने थोड़ी देर पहले हम शॉर्ट ट्रिक बनाया था, अभी आपका काम में अलग गया, तो यही फ़ायदा है सर एक शॉर्ट ट्रिक और एक अप्रोच बना लेने से। क्वेश्चन नंबर 50 आपके सामने ये रहा, Which of the following is not a common language in the era of Varman dynasty? Varman dynasty में कौन सा लैंग्वेज कॉमन नहीं था सर?
बोलिए sir. Which of the following is not a common language in the era of Varman dynasty? Answer is your Pali. Sanskrit तो था ऑब्वियसली, और कामरूप भी, कामरूप प्राकृतिक वो भी था, क्योंकि उसी को वही तो चल रहा था आपका प्राकृत तो लैंग्वेज चल रहा था, और पहले से ही हमारा संस्कृत चल रहा है, तो कौन सा नहीं था हमारा? पाली नहीं था। तो your right answer is your Pali, right answer is your Ali, Pali, sorry Ali बोल दिया। तो इसी के साथ आपका ये वाला मैराथन क्लास 2 ख़त्म हो जाता है। आप हमें comment सेक्शन में आप ज़रूर बोलेंगे कि आपका मार्क्स टोटल में कितना आ रहा है, और अपने फ्रेंड सर्कल के साथ आप ज़रूर शेयर कीजिए। देखिए सर, ये फैमिली देखते देखते 4000 क्रॉस हो चुका है विद इन ए मंथ। ये आप ही का देन है, आप ही का क्रेडिट है। Thank you so much for your love and support, हमें बहुत अच्छा लग रहा है। और इस फैमिली को आप, आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी है इस फैमिली को और आगे लेके जाने के लिए, इस फैमिली को आगे बढ़ाने का रिस्पॉन्सिबिलिटी आप ही का है। हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटी है आपको best of best material content including previous year maths, reasoning, GS, उसके बाद आपका सोशल स्टडीज़ भी क्लास शुरू हो गया। तो हम आपका बेस्ट ऑफ बेस्ट दे रहे हैं, अपना कमिटमेंट में रहने का कोशिश कर रहे हैं। और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आपका भी बनता है कि सर जब हम इतने कुछ कर रहे हैं आपके लिए, आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं ये छोड़ रहा हूँ कि आपको ये फैमिली को और बड़ा बना, बनाना है। अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख दीजिए और अपने फ्रेंड सर्कल के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। और इस फैमिली को बहुत अच्छा एक बड़ा।